परीक्षाओं की तैयारी के लिए चैनल को Subscribe करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर क्लिक करना ना भूलें।
Hello friends, myself Pankaj और स्वागत है आपका लॉजिक Guru में। जी हाँ दोस्तों, ये है हमारा MS Access के ऊपर अगला lecture, PG lecture number five, PGDCA DCA 1st sem Makhanlal Chaturvedi university से। इसमें हम देखेंगे structure of DBMS and user of DBMS। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते इसको स्टार्ट करता हूँ। हमारे सहयोगी संस्थान है वो है दक्ष एकेडमी धार से है, Khandwa institute of professional study Khandwa से है, sunrise group of institute Mandsaur से है, एम आई सी टी एकेडमी जो है ये सिवनी एमपी से है, C S C computer Seoni MP से है और TMC computer education Sagar MP से है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लेता हूँ और उसको स्टार्ट करता हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और वीडियो को Like करना ना भूलें। चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं structure of DBMS. Structure of DBMS दोस्तों, इस वीडियो के बाद हमारी यूनिट वन एंड हो जाएगी और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे यूनिट टू। चलिए स्ट्रक्चर और इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। सबसे पहले हम इसका DBMS, DBMS के अलग-अलग एलिमेंट को एक साथ लाने और कार्य करवाने के लिए स्ट्रक्चर उपयोग में लाया जाता है। DBMS के जो अलग-अलग एलिमेंट होते हैं उनको एक साथ लाने और कार्य करवाने के लिए एक स्ट्रक्चर उपयोग में लाया जाता है, जिसे स्ट्रक्चर को ही हम DBMS के नाम से जान जाते हैं। ठीक है, क्या जो कि निम्न है: data definition language D D D L, D D L compiler, D M L compiler and query optimizer, data manager, data dictionary और डेटा फाइल्स। ठीक है दोस्तों, तो हम एक एक करके इनको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमारा आता है data definition language DDL compiler. किसी भी डेटाबेस के वास्तविक प्रारूप को निर्धारित करने के लिए डीडीएल का उपयोग किया जाता है। वास्तविक प्रारूप किस प्रकार से होगा वो निर्धारित करना है तो डीडीएल का उपयोग किया जाता है। डीडीएल के निर्देशों के द्वारा ही डेटाबेस के लिए आवश्यक सभी टेबल बनाई जाती है। डीडीएल कंपाइलर दिए गए निर्देशों के अनुसार डेटाबेस की संरचना कंप्यूटर की मेमोरी में करता है। तो जैसा कि हमने बताया डीडीएल ये सारे काम करता है। अगला आता है डीएमएल। डीएमएल कंपाइलर या क्वेरी ऑप्टिमाइजर। डीडी डीडीएल की सहायता से बनाई गई टेबल, जो हमने डीडीएल की सहायता से टेबल का स्ट्रक्चर बनता है, उसकी सहायता से जो टेबल बनाई जाती है उसमें डेटा को इंसर्ट, अपडेट, डिलीट, सर्च करने के लिए एवं एंड यूज़र की आवश्यकता के अनुसार डेटा को प्रदर्शित करने के लिए डेटा मैनिपुलेशन लैंग्वेज के निर्देशों का उपयोग किया जाता है डीएमएल।
डीएमएल कंपाइलर दिए गए निर्देशों को ऑब्जेक्ट कोड में बदल देता है। इसके पश्चात क्वेरी ऑप्टिमाइजर कम से कम समय में उन्हें प्रक्रिया में लेता है। चलिए अगला आता है डेटा मैनेजर। डेटा मैनेजर मुख्य रूप से एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम का समूह होता है जो मध्यस्थता का काम करता है। यह कंप्यूटर की डिस्क में, मेमोरी में रखे गए डेटा को डीएमएल कंपाइलर के लिए उपलब्ध करवाता है, जिससे यूज़र के लिए आवश्यक डेटा को आउटपुट में दिया जा सके। इसके साथ ही यूज़र द्वारा इनपुट किए गए डेटा को डिजिटल डेटा प्रारूप में बदलकर डिस्क मेमोरी में स्टोर करके रखता है। ठीक है, डेटा मैनेजर। डेटा मैनेजर अगला काम होता है। डेटा मैनेजर का एक महत्वपूर्ण कार्य डेटाबेस का बैकअप बनाना और उसे आवश्यकता होने पर पुनः वापस लेना। तो बैकअप और रीस्टोर का काम कौन करता है? Data manager. ये सारे काम डेटाबेस में करना ही पड़ते हैं। डेटाबेस की डिज़ाइन करना, डेटाबेस के लिए इंसर्ट, अपडेट, डिलीट जैसे ऑपरेशन परफॉर्म करना, डेटा का बैकअप लेना, उसको व्यवस्थित रूप से रिस्टोर करना, ये सारे काम करना पड़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। तो डेटा डिक्शनरी आता है अब अगला। किसी भी डेटाबेस में बहुत अधिक संख्या में डेटा को रखा जाता है, इसी कारण से आवश्यक डेटा को खोजने में समय लग जाता है। इस समय को कम करने के लिए डेटा डिक्शनरी का उपयोग किया जाता है। जिस प्रकार से हम हमारी नोटबुक बनाते हैं और नोटबुक में आगे किसी टॉपिक को याद रखने के लिए इंडेक्स बना लेते हैं और उस इंडेक्स की सहायता से हम टॉपिक पर आसानी से पहुंच जाते हैं, वैसे ही डेटा डिक्शनरी यहाँ पे काम करती है नोटबुक इंडेक्स के समान, जिससे डेटा को सर्च करना आसान हो जाता है। डेटा डिक्शनरी एक प्रकार से स्टोर किए गए डेटा को अनुक्रमणिका, अनुक्रमणिका मतलब वही इंडेक्स होती है, जिससे किसी भी डेटा को आसानी से कम समय में प्राप्त किया जा सकता है, जैसा कि मैंने आपको अभी एग्जाम्पल के द्वारा बताया। फिर आता है डेटा फाइल्स। DBMS में डेटा को कंप्यूटर की डिस्क मेमोरी में स्टोर करके रखा जाता है, ये तो आप जानते ही हैं। इस मेमोरी में डेटा को टेबल अर्थात सारणीगत प्रारूप में रखा जाता है। प्रत्येक टेबल मेमोरी में एक फाइल के रूप में स्टोर की रहती है। डेटा फाइल वह मेमोरी स्थान है जहाँ डेटा को सुरक्षित रखा जाता है। ठीक है, अब नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा आता है वो आता है users of DBMS. Users of DBMS में सबसे पहले देख लेते हैं वन टू वन। DBMS पर कार्य करने वाले वह सभी व्यक्ति जो डेटा को संरक्षित सुरक्षित रखने का कार्य करते हैं यूज़र कहलाते हैं। DBMS की त्रिस्तरीय संरचना, जैसा कि हमने पिछले वीडियो में ही बताया था, त्रिस्तरीय संरचना होती है। अगर आप वीडियो देखेंगे तो वो लेक्चर आपको समझ में आ जाएगा। त्रिस्तरीय संरचना के अनुसार प्रत्येक स्तर पर अलग-अलग कार्य क्षमता वाले यूज़र का कार्य करते हैं। प्रत्येक कार्य करने वाले यूज़र का कार्य क्षेत्र और कार्य सीमा निर्धारित होती है, अर्थात कौन सा यूज़र किस स्तर का कार्य करेगा और वह कौन-कौन से कार्य कर सकता है, ये निश्चित होता है। ठीक है, इसी कारण से यूज़र को अलग-अलग श्रेणी में रखा जाता है जो निम्न है। एक तो आपका एंड यूज़र या नेवी यूज़र होता है, एक प्रोग्रामर होता है, एक डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर होता है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं, एक एक करके इनको समझ लेते हैं। तो एंड यूज़र या नेवी यूज़र, एंड यूज़र ऐसे सभी यूज़र कहलाते हैं जिनकी आवश्यकता के अनुसार आधार पर DBMS को विकसित किया जाता है। मूल रूप से DBMS की सुविधाओं का उपयोग करने वाले यूज़र इस श्रेणी में आते हैं। इस प्रकार के यूज़र तकनीकी रूप से दक्ष नहीं होते, उन्हें केवल कंप्यूटर का साधारण उपयोग होता है, जैसे कंप्यूटर ऑपरेटर टाइप के लोग। एंड यूज़र हमेशा DBMS के व्यू लेवल पर ही कार्य करते हैं, क्योंकि उनकी सुविधा के लिए यह स्तर विकसित किया गया है। एंड यूज़र का मुख्य कार्य डेटाबेस के लिए डेटा को इनपुट करना होता है और अपनी आवश्यकता के अनुसार आउटपुट को प्राप्त करना होता है। चलिए, ये थे आपके एंड यूज़र। फिर आता है प्रोग्रामर, जो कि इसको बनाने का काम करता है। DBMS को विकसित करने जैसे महत्वपूर्ण कार्यों को करने वाले तकनीकी व्यक्ति प्रोग्रामर कहलाते हैं। प्रोग्रामर एक सामान्य यूज़र नहीं होते, ये तकनीकी रूप से दक्ष व्यवसायी होते हैं। प्रोग्रामर द्वारा एक ऐसा वातावरण विकसित किया जाता है जिससे डेटाबेस को आसानी से उपयोग में लाया जा सकता है। प्रोग्रामर किसी भी संस्था का डेटाबेस विकसित करने से पहले उस संस्था के सभी आवश्यकता का अध्ययन करते हैं एवं उन सभी आवश्यकता की पूर्ति हेतु एप्लीकेशन प्रोग्राम बनाते हैं। किसी भी DBMS में प्रोग्रामर की महत्वपूर्ण कार्य निम्नलिखित होते हैं। डेटाबेस का सूक्ष्म एनालिसिस करना, एंड यूज़र की आवश्यकता का पता लगाना, एंड यूज़र की सभी आवश्यकता को पूरा करने के लिए प्रोग्राम विकसित करना, विकसित किए जाने वाले DBMS की कार्यप्रणाली को निर्धारित करना, DBMS में किसी प्रकार की सुविधा प्रदान की जाएगी उनका निर्धारण करना, एंड यूज़र के लिए उपयोग में आसान दृश्य विकसित करना, ये काम होते हैं। फिर आता है आपका डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर DBA। DBA वह व्यक्ति या एक से अधिक व्यक्तियों का समूह होता है जो डेटाबेस को संचालित करने के लिए आवश्यक सभी संसाधन उपलब्ध करवाते हैं। DBA की सबसे महत्वपूर्ण जिम्मेदारी डेटाबेस को व्यवस्थित रूप से संचालित एवं नियंत्रित करने की होती है। DBA द्वारा ही यह निर्धारित किया जाता है कि डेटाबेस कौन यूज़र क्या काम करेगा, अर्थात एक प्रकार से DBA ही अधिकृत व्यक्ति DBMS पर कार्य कर सकता है। डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर वह व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह होता है जो संगठन के डेटा संबंधित नीतिगत निर्णय लेता है और इन निर्णयों को लागू करने हेतु आवश्यक तकनीकी समर्थन प्रदान करता है। इस प्रकार यह वह व्यक्ति है जिसका सिस्टम पर पूर्णतः नियंत्रण होता है।
डीबीए द्वारा संपादित किए जाने वाले प्रमुख कार्य। डीबीए द्वारा ही यह निर्धारित किया जाता है कि डेटाबेस में किस प्रकार की जानकारी इंफॉर्मेशन रखी जाएगी। डीबीए द्वारा यह निर्धारित किया जाता है कि डेटाबेस को मेमोरी में स्टोर करने के लिए किस प्रकार की संरचना स्ट्रक्चर बनाया जाएगा। डीबीए द्वारा यह निर्धारित किया जाता है कि किसी यूज़र का कार्य क्या रहेगा और वो यूज़र किस स्तर पर कार्य करेगा। डीबीए द्वारा ही डेटाबेस के सभी यूज़र को आवश्यकता होने पर सहायता प्रदान की जाती है। ठीक है, डेटाबेस की सुरक्षा से संबंधित सभी नीतियां डीबीए द्वारा बनाई जाती है। डीबीए कार्य कर रहे सभी यूज़र की गतिविधियों का समय समय पर निरीक्षण करने का कार्य करता है। डीबीए समय के अनुसार होने वाले परिवर्तन के लिए भी जिम्मेदार होता है। डेटाबेस पर कार्य कर रहे प्रत्येक यूज़र के बीच सामंजस्य करने का, का मतलब कम्युनिकेशन बनाने का कार्य भी डीबीए द्वारा किया जाता है। डीबीए द्वारा यह निर्धारित किया जाता है कि यूज़र को कौन सा डेटा दिखाना और कौन सा डेटा नहीं दिखाना है। ठीक है दोस्तों, तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को एक बार ज़रूर Subscribe कर लीजिए और नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन पर ज़रूर क्लिक करिए ताकि हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हाँ, हमें कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.